लेक्चर में हमने पोटेंशियल के बारे में पढ़ लिया, ठीक है, और जो आपका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता है उसके बारे में पढ़ लिया और capacitor के बारे में पढ़ लिया। आज हम पढ़ेंगे कि potential due to an electric dipole. Potential निकालेंगे due to an electric dipole पे, ठीक है। उसके लिए आपको तीन केस करने होंगे। एक तो आपको करना होगा on the axis of a dipole, ठीक है। जो सेकंड केस करना होगा वो होगा perpendicular bisector of a dipole. जो थर्ड केस करोगे आप वो कौन सा करोगे, एट एनी पॉइंट, ठीक है। आपको क्या निकालना है, potential due to an electric dipole, ठीक है। उसमें सबसे पहला केस देखो आप, ये वाला करोगे on the axis of the dipole. Axis मतलब जो डायपोल होगा वो किसके ऊपर होगा, एक लाइन के ऊपर। Distance x from centre of the dipole, distance x होगी किससे, from the centre of the dipole. Let a dipole minus Q and plus Q charge, ठीक है। जो आपके पास डायपोल है उसमें आपके पास क्या है, माइनस क्यू और प्लस क्यू चार्ज है। डायपोल मोमेंट, जो आपका डायपोल मोमेंट होता है वो आपने पिछले वीडियोस में आपने कर रखा है। डायपोल मोमेंट क्या होता है, चार्ज इनटू में डिस्टेंस, ठीक है। तो क्यू इंटू टू एल, उसको आप पी से रिप्रेजेंट करते हो, ठीक है। एल क्या ली है आपने, एल ली है लेंथ, सेंटर से सेंटर तक की डिस्टेंस आपने क्या ली है, एक्स। देखो आपने सबसे पहले आपने क्या लिया, एक आपने माइनस क्यू चार्ज ले लिया, एक आपने प्लस क्यू चार्ज ले लिया, ठीक है। फिर यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपने ले ली एल, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपने ले ली एल, ठीक है। फिर आपने क्या किया, सेंटर से एक्स पॉइंट दूर एक आपने क्या लिया, एम पॉइंट ले लिया, ठीक है। और ये वाले सेंटर से और यहाँ तक की डिस्टेंस आपने क्या ले ली, एक्स, ठीक है। तो अब आपको क्या निकालना है, नेट पोटेंशियल निकालना है, कहाँ पे, ऑन पॉइंट एम। एम के ऊपर आपको क्या निकालना है, पोटेंशियल, ठीक है। तो आप कैसे निकालोगे, देखो वी नेट एम, ठीक है, net potential on point M, ठीक है। वो कैसे निकालोगे, पोटेंशियल ऑफ फर्स्ट चार्ज की वजह से और पोटेंशियल ऑफ सेकंड की वजह से। देखो आपने पॉइंट चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक नहीं वो पोटेंशियल निकाली थी, वो क्या निकाली थी, पोटेंशियल क्यू, ठीक है, क्यू चार्ज था आपका, पॉइंट चार्ज था, आर डिस्टेंस दूर। वहाँ पे आपने पिछले वीडियोस में आपने किया था V is equal to K Q upon R निकल के आया था, ठीक है। और आपने पहले इलेक्ट्रिक फील्ड किया तब ये भी किया था कि इलेक्ट्रिक फील्ड की intensity at a point charge पे निकालते हो तो आपके पास क्या होता है, K Q upon X square बचती है वो आपके पास, ठीक है। अब आप क्या निकालोगे, जो नेट पोटेंशियल है वो एम पॉइंट के ऊपर वो वो निकालोगे, V one plus V two, जो फर्स्ट चार्ज की वजह से पोटेंशियल और जो सेकंड चार्ज की वजह से पोटेंशियल, उसको आप क्या कर दोगे, ऐड, ठीक है। ये वाला देखो माइनस चार्ज है तो minus K Q upon X plus X plus L आ जाएगा। अब देखो प्लस क्यू वाला चार्ज है तो K Q upon X माइनस एल, ठीक है। एक्स में से एल घटाना है क्योंकि आपको यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस निकालनी है ना, तो एक्स माइनस एल कर दोगे। अब आपको यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस निकालनी है तो एक्स प्लस एल हो जाएगा, minus K Q upon X plus L plus K Q upon X minus L, क्योंकि आपको यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस निकालनी तो ये वाली आपकी एक्स हो गई, ये वाली आपकी एल हो गई, तो एक्स माइनस एल, ठीक है। अब देखो आप अगर के क्यू को बाहर निकालो तो आपके पास क्या आ जाएगा, one upon X minus L minus one upon X plus L, क्योंकि आपने माइनस साइन अंदर ही ले लिया। के क्यू की वैल्यू निकालोगे, एक्स माइनस एल और एक्स प्लस एल आपके पास क्या आ जाएगा, एलसीएम। यहाँ पे क्या है, एक्स प्लस एल की टर्म नहीं है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स प्लस एल। यहाँ पे आपके पास एक्स प्लस एल की है तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगा एक्स माइनस एल, ठीक है। उसके बाद देखो, उसके बाद आपके पास आएगा K Q into X plus L minus X plus L, ठीक है। एक्स से एक्स आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अपॉन में क्या आ जाएगा, ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो A square minus B square का फॉर्मूला लग जाएगा, X square minus L square. अब देखो एक्स से एक्स आपका कैंसिल हो जाएगा, एल और एल आपका क्या हो गया, टू एल, तो क्यू इंटू टू एल क्या होता है आपका, dipole moment upon X square minus L square, ठीक है। जो डायपोल मोमेंट होता है वो क्या होता है, चार्ज इंटू डिस्टेंस, तो क्यू इंटू टू एल आपका क्या होगा, डायपोल मोमेंट, ठीक है। आपने क्या पुट किया, K P upon X square minus L square, Q into two L की जगह आपने क्या पुट कर दिया, पी। जर्नली एल क्या होगा आपके पास, वेरी स्मॉल होगा, मतलब एल की वैल्यू आपके पास बहुत स्मॉल होगी, कि एल की वैल्यू आपके पास मिलीमीटर में होगी, ठीक है, और एक्स की वैल्यू आपके पास सेंटीमीटर में दी हुई है वो, तो आपकी एल की वैल्यू क्या हो जाएगी, बहुत छोटी हो जाएगी, ठीक है। तो एक्स क्या हो जाएगा, बहुत बड़ा हो जाएगा किससे, एल से। एल क्या आपके पास है, वेरी स्मॉल, तो आपकी जो X square minus L square की वैल्यू है ना, वो किसके इक्वल आ जाएगी आपकी, एक्स स्क्वायर के, ठीक है। तो यहाँ से X square minus L square nearly equal to किसके इक्वल आ गया आपका, एक्स स्क्वायर के, ठीक है। तो आपकी जो K P upon X square minus L square की जगह आप क्या लिख दोगे, K P upon X square, ठीक है। ये क्या निकला है, पोटेंशियल किसके ऊपर निकला है, axis of the dipole, वो क्या निकल के आया आपका, K P upon X square. यहाँ पे आपने क्या निकाला है, पोटेंशियल निकाला है axis of the dipole, K P upon X square. ये किसके प्रोपोर्शनल हो गया, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया किसके, एक्स स्क्वायर के। अब देखो पोटेंशियल और एक्स में हम ग्राफ बनाते हैं क्योंकि ये क्या है, inversely proportional of the graph है। इनवर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ ऐसे आपका ऐसे बनता है, ठीक है। इनवर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ होता है वो किसको ओबे करता है, इनवर्स स्क्वायर लॉ को, ठीक है। अब देखो आपको याद हो तो आपने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाला था, ठीक है, एक्सिस ऑफ द डायपोल, उसकी वैल्यू आपके पास क्या आई थी, two K P upon X cube, ठीक है। के की वैल्यू क्या होती है, कोई आपको ये बोले कि के की वैल्यू क्या होती है तो आप क्या बोलोगे, K is equal to one upon four pi epsilon, ठीक है। तो आपकी जो पोटेंशियल निकल के आ गया एक्सिस ऑफ द डायपोल के ऊपर, वो क्या निकल के आ गया, K P upon X square, ठीक है। इसके बाद करते हैं, देखो फर्स्ट केस तो हमने पढ़ लिया on the axis of dipole. ठीक है, अब पढ़ेंगे perpendicular bisector of the dipole. ठीक है, देखो on the perpendicular bisector of dipole. ठीक है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को आप इक्विटोरियल लाइन भी बोल सकते हो। ठीक है, और distance x from centre, distance क्या होगी, एक्स होगी, किससे, सेंटर से। अब देखो इसमें सबसे पहले आपने क्या लिया, एक माइनस क्यू चार्ज ले लिया आपने, एक प्लस क्यू चार्ज ले लिया। इसके ऊपर आपने क्या डाल दिया, एक परपेंडिकुलर। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपने ले ली एल, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपने ले ली, ठीक है। यहाँ पे आपने पॉइंट ले लिया एम, ठीक है, आपने इस पॉइंट को यहाँ से ज्वाइन कर दिया, इस पॉइंट को ऐसे ज्वाइन कर दिया, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपने क्या ले ली, एक्स। ठीक है, ये वाली आपने ले ली आर, ये वाली भी आपने आर मान ली। अब देखो एम क्या है आपका, पॉइंट पोटेंशियल है, एम है पॉइंट पोटेंशियल। एम जो निकलेगा वो क्या निकलेगा आपका, पोटें-, पोटेंशियल निकलेगा, पॉइंट पोटेंशियल किसके ऊपर, उसको आप किससे रिप्रेजेंट करोगे, वी एम से। पॉइंट पोटेंशियल एम पॉइंट के ऊपर निकलेगा। ठीक है, अब देखो आपको क्या निकालना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के ऊपर क्या निकालनी है आपको, potential on the perpendicular bisector of the dipole. ठीक है, अब आप कैसे निकालोगे, देखो एम क्या हो गया आपका, पॉइंट पोटेंशियल हो गया। ठीक है, वी एम मतलब जो पोटेंशियल एट पॉइंट एम निकालोगे तो आप कैसे निकालोगे, जो फर्स्ट चार्ज की वजह से जो पोटेंशियल आएगा वो, और जो सेकंड चार्ज की वजह से जो पोटेंशियल आएगा वो, उसका क्या कर दोगे आप, सम कर दोगे। ठीक है, अब देखो फर्स्ट चार्ज आपके पास क्या है, माइनस, तो K Q upon R, R की जगह आपके पास क्या आ जाएगा, X square plus L square under the root. ठीक है, प्लस में आपके पास चार्ज क्या है, plus Q plus K Q upon under the root X square plus L square is equal to zero. ये वाली माइनस की टर्म सेम है, ये वाली प्लस की टर्म सेम है, तो इस वाले से ये वाली कैंसिल हो जाएगी, तो आपके पास क्या बच जाएगा, जीरो। जब आपका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर की वैल्यू निकलेगी ना, वो क्या निकलेगी, zero. Plane which perpendicular, plane which bisects perpendicular the dipole axis, जो प्लेन होगी वो बाइसेक्ट्स कहाँ पे करेगी, perpendicular of the dipole axis पे। अब फॉर एग्जांपल आपके पास एक माइनस क्यू चार्ज है, एक प्लस क्यू चार्ज है। ठीक है, आपके पास क्या है, एक, एक प्लेन है। ठीक है, इसके ऊपर पोटेंशियल की वैल्यू जीरो होगी, क्यों होगी, क्योंकि ये क्या है, फोर होल प्लेन है। इसके ऊपर एक के ऊपर क्या हो गया आपके पास, माइनस क्यू चार्ज, एक के ऊपर प्लस क्यू चार्ज, और जो प्लेन होगा उसमें पोटेंशियल क्या होगा, सेम, तो माइनस से प्लस क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो आपके पास जो इक्विटो, इक्वी पोटेंशियल सरफेस होता है वो क्या होता है, जो आपके ऑल पॉइंट के ऊपर जो पोटेंशियल होता है ना वो क्या होता है, सेम। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड आपने याद हो तो आपको आपने पढ़ा था, electric field of perpendicular bisector आपने पढ़ा था, E perpendicular is equal to minus K P upon X ठीक है। इसके बाद देखो जो आपके पास थर्ड केस आता है वो क्या आता है, एट एनी पॉइंट, ठीक है, किसी भी पॉइंट के ऊपर आप क्या निकालो, electric dipole at any point R और थीटा। आपने क्या ले लिया है, आर और थीटा, ठीक है। इसमें सबसे पहले आपने देखो एक माइनस क्यू चार्ज ले लिया आपने, एक प्लस क्यू चार्ज ले लिया। <coughs> यहाँ पे आपने क्या ले लिया, पी ले लिया डायपोल मोमेंट, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपने ले ली एल, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपने ले ली एल। फिर आपने एम को, एम क्या है आपके पास, एम आपने क्या ले लिया है कि आर्बिट्रेरी पॉइंट, ठीक है। आर्बिट्रेरी पॉइंट है वो क्या है, आर डिस्टेंस है, ठीक है, आर डिस्टेंस दूर है कहाँ से, सेंटर से, और क्या है थीटा क्या बना रहा है वो एंगल, ठीक है। अब आपने जो डायपोल मोमेंट पी यूज किया था, ठीक है, उसको आप डिवाइड किस में करोगे, एक तो आप पी साइन थीटा में डिवाइड कर दोगे, एक आप पी कोस थीटा में डिवाइड कर दोगे, ठीक है। तो आपने क्या किया, potential at point V M, ठीक है, जो आपका पी कोस थीटा होगा वो क्या होगा, एम पॉइंट के एक्सिस में, और जो पी साइन थीटा होगा ना वो क्या होगा उसके परपेंडिकुलर में। जो आपने पी कोस थीटा लिया था ना उसके क्या होगा वो परपेंडिकुलर में। आपने पी साइन थीटा ले लिया, ठीक है, जो पी कोस थीटा होगा वो क्या होगा आपके पास परपेंडिकुलर में, ठीक है। अब देखो आपको क्या निकालना है, पोटेंशियल एट पॉइंट एम निकालना है, तो आप कैसे निकालोगे, V M is equal to V P cos theta. आपने वी पी कोस थीटा क्यों लिया, क्योंकि सबसे पहले आपने क्या लिया था, एक डायपोल मोमेंट पी लिया था, ठीक है। बाद में आपने उस, उसमें आपने क्या किया था, उस डायपोल मोमेंट पी को दो पार्ट में डिवाइड किया था, एक पी कोस थीटा एक पी साइन थीटा। तो आप इलेक्ट्रिक जो पोटेंशियल निकालोगे at point P cos theta axis plus P sine theta bisect, perpendicular bisect. देखो जो पी कोस थीटा होगा ना वो किसके ऊपर होगा, एम के। पी कोस थीटा होगा ना वो एम के क्या होगा, P cos theta M is axis point, और पी साइन थीटा होगा ना वो एम के क्या होगा, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है। अब देखो अब आपके पास क्या आते हैं, पी कोस थीटा और पी साइन थीटा आपने क्या लिए, दो कोऑर्डिनेट ले लिए, ठीक है। जो आपके पास पी कोस थीटा होगा वो एम के क्या हो गया, एक्सिस में, और जो आपके पास पी साइन थीटा होगा वो क्या होगा इसके परपेंडिकुलर में, ठीक है। P cos theta M point axis, ठीक है, P sine theta, P sine theta क्या हो गया आपके पास इसके परपेंडिकुलर में। अब देखो आपको क्या निकालना है, पोटेंशियल निकालना है एट पॉइंट एम। आप कैसे निकालोगे, V P cos theta plus V P sine theta, ठीक है। देखो वो कैसे निकालोगे, जो आपका पोटेंशियल निकला था एक्सिस के ऊपर, ठीक है, वो क्या निकला था आपका, निकला था K P upon X square निकला था, ठीक है। तो यहाँ पे डिस्टेंस आपने क्या यूज़ कर रखी है, आर, तो K P upon R square होगा, ठीक है। पोटेंशियल एट एक्सिस आपका क्या निकल के आ जाएगा, K P upon R square, लेकिन आप क्या निकाल रहे हो, V P cos of theta, तो K P cos theta upon R square. जो आपका परपेंडिकुलर डाई बाइसेक्टर पे जो आपका पोटेंशियल निकला था वो क्या निकला था, जीरो।
तो आपका electric potential at point M क्या निकल के आ जाएगा, K P cos theta upon R square, ठीक है। अब आप वी एम की वैल्यू में क्या पुट करोगे, के की वैल्यू आपकी क्या होती है, one upon four pi epsilon naught, ये वाली वैल्यू पुट करोगे one upon four pi epsilon naught P cos theta upon R square, ठीक है। यहाँ से आपका इलेक्ट्रिक जो डायपोल था वो निकल के आ गया, क्या निकल के आ गया, V M is equal to one upon four pi epsilon naught K P, sorry V M is equal to one upon four pi epsilon naught P cos theta upon R square. K की तो वैल्यू आपने पुट कर दी one upon four pi epsilon naught, ठीक है। अब देखो आप एक्सिस पे और इक्विटोरियल पे वैल्यू निकाल के देखोगे कि आपका जो आंसर आया वो सही है या गलत। जो एक्सिस होता है ना उसके ऊपर आपका थीटा क्या होगा, जीरो, ठीक है। तो आपका वी एम की वैल्यू आपकी क्या निकले, V M is equal to one upon four pi epsilon naught P cos theta upon x के, ठीक है। कोस ऑफ थीटा की जगह आप क्या पुट करोगे, जीरो, तो कोस जीरो की वैल्यू आपके पास क्या हो जाएगी, वन। वी एम की वैल्यू क्या आ जाएगी, one upon four pi epsilon naught की जगह के पुट करोगे P upon R square, cos of zero one हो जाएगा। तो वी एम की वैल्यू आपके पास क्या निकल के आ गई, K P upon R square. जो आपका एक्सिस ऑफ डायपोल पे जो वैल्यू निकल के आई थी वो आपकी ना क्या निकल के आई थी, के पी अपॉन एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के ऊपर निकालोगे तो आपकी थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, नाइन्टी, ठीक है। तो कोस ऑफ नाइन्टी आपके पास क्या होता है, जीरो, तो आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे जो आपकी वैल्यू निकल के आई थी वो क्या निकल के आई थी, जीरो। देखो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है, इसका मतलब ये वाला जो अपना आंसर निकला वो क्या है, सही, ठीक है। अब अपना जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो क्या आता है, कॉम्बिनेशन ऑफ capacitor, ठीक है। कॉम्बिनेशन करोगे किसका, capacitor का, ठीक है। सीरीज कॉम्बिनेशन, सबसे पहला कॉम्बिनेशन आपके पास आता है सीरीज कॉम्बिनेशन, ठीक है। आपने क्या लिया, देखो दो capacitor, एक capacitor सी वन ले लिया, सी टू ले लिया, सी थ्री ले लिया, ठीक है। आपने इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया, पॉजिटिव और नेगेटिव। यहाँ पे आपने पोटेंशियल ले लिया वी, यहाँ पे जीरो, तो टोटल पोटेंशियल इसके ऊपर क्या हो गया, वी, ठीक है। अब देखो जो capacitor के ऊपर इसमें मान लीजिए आपके पास चार्ज क्यू है, तो इसके ऊपर क्या होगा, इससे अपोजिट चार्ज होगा माइनस क्यू। इसके ऊपर आपके पास माइनस क्यू चार्ज है ना, तो इसके ऊपर क्या होगा, प्लस क्यू, क्योंकि ये क्या, इसके ऊपर क्या होता है capacitor के ऊपर अपोजिट चार्ज। यहाँ पे आपके पास प्लस क्यू चार्ज है तो यहाँ पे आपके पास क्या मिलेगा, माइनस क्यू चार्ज। यहाँ पे आपके पास माइनस क्यू चार्ज है तो यहाँ पे आपके पास है प्लस क्यू, और प्लस क्यू के अपोजिट आपके पास क्या आएगा, माइनस क्यू, ठीक है। तो सीरीज कॉम्बिनेशन में आपने क्या लिया, C one C two C three क्या ले लिए, थ्री क्या ले लिए, कॉम्बिनेशन ले लिए किसके, capacitor के, ठीक है। अब इसको आपने एक पोटेंशियल से जोड़ दिया और आपने C one C two C three में आपने जो plus Q minus Q charge है वो क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। अब देखो इसमें क्या होता है आपका सीरीज कॉम्बिनेशन में, charge is same in which in each capacitor. Charge क्या रहेगा हर एक capacitor में सेम रहेगा, C is equal to Q by V, ठीक है।
Q is equal to C V था आपका, तो वहाँ से आप सी की वैल्यू निकालोगे तो आपके पास क्या क्या आ जाएगी, C is equal to Q by V, ठीक है। अब देखो पोटेंशियल we क्या होगा इन सब में डिफरेंट होगा, V one V two V three, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जो आपने सर्किट डायग्राम बनाया था वो देखो, पोटेंशियल क्या रहेगा इसमें, V one V two V three, charge क्या रहेगा सेम, तो यहाँ से आप we one की वैल्यू निकालोगे तो आपके पास सी वन capacitor की क्या आ जाएगी, Q upon C one, V two की वैल्यू निकालोगे तो सी टू capacitor में आपके पास क्या आ जाएगी, क्यू अपॉन सी टू, और वी थ्री की वैल्यू निकालोगे सी थ्री capacitor में तो क्यू अपॉन सी थ्री, ठीक है। अब देखो पोटेंशियल क्या है इसमें डिफरेंट, बट जो इसमें आप चार्ज यूज कर रहे हो वो क्या है सेम, ठीक है। V one V two V three क्या है आपके पास पोटेंशियल, ठीक है। तो one upon C one ratio one upon C two ratio one upon C three, ये क्या होगा रिसिप्रोकल होगा किसके, कैपेसिटेंस के। जो आपका पोटेंशियल होगा V one V two V three वो V is equal to V one plus V two plus V three total के इक्वल आ जाएगा। अब पोटेंशियल इसमें क्या होगा डिस्ट्रीब्यूट होगा, मतलब potential V one V two V three में क्या होगा डिवाइड होगा, और जो आपका वी होगा टोटल वो किसके इक्वल होगा, जो इन सब का सम होगा वो। अब देखो आप क्या करोगे, इक्विवेलेंट सर्किट यूज़ करोगे, ठीक है। इक्विवेलेंट सर्किट मतलब ये वाला जो सर्किट है ना, इसमें जो सारे आपने कैपेसिटेंस यूज़ किए हैं उस उन सारों के इक्वल है ये सी ई, ठीक है। ये आप किसमें यूज करोगे, इक्विवेलेंट सर्किट में, ठीक है। सी आपने यूज़ कर दिया, आपने एक इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया, पॉजिटिव नेगेटिव, यहाँ पे पोटेंशियल आपका वी, यहाँ पे जीरो, टोटल क्या हो गया आपके पास वी. देखो यहाँ पे देखो, यहाँ पे पोटेंशियल we जाएगा, यहाँ पे पोटेंशियल आपको क्या जाएगा जीरो, ठीक है। अब ये देखो कि यहाँ पे आपने आपने ले लिया प्लस क्यू चार्ज, तो ऑपोजिट साइड पे आपके पास क्या होता है, ऑपोजिट ही चार्ज होता है, तो माइनस क्यू। सी क्या ले लिया आपने, जो इक्विवेलेंट capacitor यूज कर रहे हो। यहाँ से आप ये भी लिख सकते हो कि V is equal to Q upon C, क्योंकि आपका सी तो क्या है जो आप इक्विवेलेंट capacitor यूज करते हो वो, और क्यू क्या है आपके पास चार्ज, और वी क्या है आपके पास पोटेंशियल, ठीक है। अब देखो we one की वैल्यू आपके पास निकल के आ जाएगी Q upon C one, V two की value similarly Q upon C two, और सिमिलरली we three की वैल्यू आपके पास निकल के आ जाएगी क्यू अपॉन सी थ्री। यहाँ से आप क्यू अपॉन सी की वैल्यू निकालोगे तो V one plus V two plus V three, ठीक है। We is equal to इस वाले इक्वेशन में वैल्यू पुट करोगे, V is equal to V one plus V two plus V three, V one की वैल्यू आपने पुट कर दी Q upon C one, V two की वैल्यू आपने पुट कर दी क्यू अपॉन सी टू, और वी थ्री की वैल्यू आपने पुट कर दी क्यू अपॉन सी थ्री, और वी की जगह आपने क्यू अपॉन सी इस वाले इक्वेशन में ये वाली वैल्यू पुट कर दी, ऊपर वाली में से इस वाले इक्वेशन में से क्यू क्या हो जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा, आपके पास क्या बच जाएगा one upon C is equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. ये क्या होता है आपका जो कम्बिनेशन ऑफ capacitor होता है वो सीरीज में। अब आपको टू capacitor दिए हुए हो, ठीक है, तो आपको निकालना हो तो आप कैसे निकालोगे, one upon C is equal to one upon C one plus one upon C two, ठीक है। सी आपको किसको रिप्रेजेंट करता है, जो इक्विवेलेंट capacitor होता है उसको, तो इसकी वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी C one C two upon C one plus C two. जब आपके सीरीज में जो दो आपको capacitor दिए हुए हैं तो उनका रिजल्ट क्या होगा, C one C two upon C one plus C two, ठीक है। अगर आपको दो capacitor दिए हुए हैं, सी वन सी टू का कैपेसिटेंस आपके सी के इक्वल होगा तो आपका सी ई की वैल्यू क्या आ जाएगी, C square upon two C, C से सी कैंसिल हो जाएगा, सी बाई टू। तो आपका टू capacitor अगर आपको दिए हुए हों, C one is equal to C two किसके इक्वल हो, आपको दिया हुआ हो सी के इक्वल, तो उसमें आपका जो सी इक्विवेलेंट निकल के आएगा वो किसके इक्वल निकल के आएगा, सी के, ठीक है। इसके बाद आता है इसके अंदर पैरेलल कम्बिनेशन। आपने सीरीज कम्बिनेशन पढ़ लिया, अब आप पढ़ोगे पैरेलल कम्बिनेशन। पैरेलल कम्बिनेशन में आपने क्या किया, पैरेलल में क्या लगा दिया आपने, कैपेसिटेंस लगा दिए, ठीक है। यहाँ पे आपने पोटे, फिर आपने क्या किया, इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया, यहाँ पे आपका पोटेंशियल we, यहाँ पे आपका जीरो, ठीक है। यहाँ पे आपका वी जाएगा, यहाँ पे आपका जीरो, टोटल आपके पास क्या हो गया वी। अब यहाँ पे आपने कैपेसिटेंस सी वन मान लिया, यहाँ पे आपने सी टू मान लिया, यहाँ पे आपने क्या ले लिया सी थ्री। ये क्या होगा, ये जो अपना सीरीज वाला निकला था ना उससे क्या होगा, अपोजिट, ठीक है। यहाँ पे आपने प्लस क्यू चार्ज मान लिया तो अपोजिट साइड पे क्या होगा, अपोजिट चार्ज माइनस क्यू। यहाँ पे आपने प्लस क्यू चार्ज ले लिया, यहाँ पे क्या होगा माइनस क्यू। यहाँ पे भी आपने क्या ले लिया प्लस क्यू चार्ज, यहाँ पे भी क्या होगा माइनस क्यू चार्ज। उसमें क्या था आपका करंट सेम था, इसमें क्या होगा आपका पोटेंशियल क्या होगा सेम, ठीक है। तो आपकी किसकी वैल्यू निकलेगी Q one Q two Q three की। सी इज इक्वल टू आपके पास क्या होता है क्यू बाई वी. यहाँ से आप क्यू वन की वैल्यू निकालोगे तो आपके पास सी वन वी आ जाएगा, क्योंकि इसमें सभी में पोटेंशियल तो क्या है सेम we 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 use हो रहा है। आप क्यू वन की वैल्यू निकालोगे तो C one V, Q two की वैल्यू निकालोगे तो सी टू वी और क्यू थ्री की वैल्यू निकालोगे तो सी थ्री वी, ठीक है। अब देखो इसमें चार्ज क्या होगा, डिफरेंट होगा, तो रेशियो किस Q one ratio Q one ratio Q two ratio Q three, ठीक है। तो C one ratio C two ratio three C three, तो क्यू वन की जगह आप पुट करोगे C one V ratio C two V ratio of C three V. V क्या हो जाएगा, सारी में से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब आपने क्या किया, एक इक्विवेलेंट सर्किट यूज़ कर लिया, मतलब इक्विवेलेंट सर्किट यूज़ करें ना, इन सारों में जो कैपेसिटेंस यूज हो रहे हैं वो सारा किसके इक्वल है, इसके इक्वल है, ठीक है। यहाँ पे आपने ले लिया पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पे आपने ले लिया नेगेटिव चार्ज। सी के आपको किसको रिप्रेजेंट करता है, इक्विवेलेंट सर्किट को, ठीक है। अब आपने इसको एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया पॉजिटिव और नेगेटिव, ठीक है। अब आपने इसके ऊपर पोटेंशियल दे दिया, वी दे दिया, जीरो दे दिया, टोटल आपके पास हो गया वी। यहाँ पे आपके पास पोटेंशियल we जाएगा, यहाँ पे आपके पास पोटेंशियल जीरो जाएगा, ठीक है। तो इसमें भी क्या होगा, आपका जो पोटेंशियल होगा वो क्या होगा, same Q is equal to आप किसके इक्वल लिखोगे, सी ई वी, क्योंकि इसमें इसमें जो आपका कैपेसिटेंस यूज हो रहा है वो कौन सा यूज हो रहा है, सी, और जो पोटेंशियल यूज हो रहा है वो वी, और जो आप चार्ज यूज कर रहे हो वो Q, Q is equal to C V. जो आपका क्यू होगा ना टोटल वो किसके इक्वल होगा, Q one plus Q two plus Q three, ठीक है। यहाँ से आप अगर Q is equal to C V, ठीक है, Q is equal to Q one plus Q two plus Q three की वैल्यू यहाँ से पुट करोगे। देखो सी वन वी, तो यहाँ से आपके पास जो इक्वेशन आएगी वो क्या आएगी, C E V is equal to C one V plus C two V plus C three V. V V complete में से क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, आपके पास सी की वैल्यू क्या निकल के आएगी, C one plus C two plus C three, ठीक है। तो जो आपका क्यू चार्ज होगा वो डिफरेंट होगा, Q one ratio Q two ratio Q three, C one ratio C two ratio C three, ठीक है। चार्ज इसमें क्या हो रहा है आपका, डिवाइड हो रहा है in the ratio of capacitor, capacitance, ठीक है। किसके रेशियो में डिवाइड हो रहा है, कैपेसिटेंस के रेशियो में। Q is equal to Q one plus Q two plus Q three, charge इसमें डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। जो आपका सी इक्विवेलेंट सर्किट निकल के आएगा वो किसके इक्वल निकल के आएगा, C one plus C two plus C three. ये क्या होता है आपका, जो पैरेलल में जो कॉम्बिनेशन होता है कैपेसिटेंस का, वो C is equal to C one plus C two plus C three.